हेलो स्टूडेंट्स, हमारा जो लास्ट लेक्चर था उसमें मैंने आपको एक क्वेश्चन दिया था कि पुशिंग और पुलिंग में से कौन सा ज़्यादा ईजियर है और क्यों। पर किसी ने भी मुझे इसका मतलब कोई सॉल्यूशन नहीं भेजा डाउट सेशन के अंदर। इसका मतलब है आप अपना काम जो है वो रेगुलरली नहीं कर रहे हैं। अगर मान लीजिए आपसे ये क्वेश्चन सोल्व नहीं हुआ था तो आपको ये डाउट लेना चाहिए था। तो बेटा मैं इस क्वेश्चन के बारे में आगे कोई बात नहीं करने वाला हूँ, क्योंकि आप अपना काम अगर सिंसियरली नहीं करेंगे तो लॉस आपको होगा, मुझे नहीं। तो नेक्स्ट टाइम से अगर कोई ऐसा क्वेश्चन मैं सिंगल देता हूँ तो वो आपको डाउट सेशन में मेरे पास उसका सॉल्यूशन भेजना है, नहीं आता है तो पूछना है। चलिए हम आगे बात करते हैं। अभी आज हम बात करेंगे डिस्टेंस क्या है, डिस्प्लेसमेंट क्या है। हो सकता है में से कुछ बच्चों को ये टॉपिक्स आते हों, उनको लगे कि ये क्या है, ये तो आसान सी बातें हैं, लेकिन फिर भी ये बेटा नेसेसरी है काइनेमेटिक्स को आगे फर्दर कंटिन्यू करने के लिए। तो ये उन बच्चों के लिए जो भूल गए हैं या जिनको मतलब जो पढ़ा है आपने उसको साइड में कीजिए, एक बार कुछ ना कुछ नया सीखेंगे अभी इनमें से, ठीक है ना। देखिए अब डिस्टेंस क्या है, देखिए एक्चुअल पाथ है between initial and final position of an object. कुछ ऐसा कर लेता हूँ, देखो मैं, मैं मेरा एक रेफरेंस फ्रेम बना लेता हूँ। तो ये मेरा रेफरेंस फ्रेम हो गया, यहाँ पर ये मेरा ओरिजिन हो गया, ये मेरा एक्स कोऑर्डिनेट हो गया, ये मेरा वाई कोऑर्डिनेट हो गया। अब इस रेफरेंस प्लेन के अंदर let us suppose मैं आपको कह देता हूँ कि मेरे पास में किसी पॉइंट ए पर कोई ऑब्जेक्ट था, वो यहाँ से इस तरह से मोशन करते हुए इधर पहुँच गया, ये पीछे से कहीं से आया था किसी पॉइंट मान लो बी पर, ठीक है ना। तो देखो अब ये पॉइंट बी पर पहुँच गया, तो ये देखो ए से यहाँ से ऐसे जाएगा पॉइंट बी पर, तो इसे ए से बी तक जाने में ये जो पाथ इसना जो एक्चुअल पाथ है, this is known as your distance, इसको हम डिस्टेंस बोलते हैं। एक्चुअल पाथ, देखो actual path between initial and final position, initial तो ए हो गई, फाइनल क्या हो गई, बी हो गई, ठीक है ना। अब डिस्प्लेसमेंट की बात करते हैं। देखिए it is the vector drawn from initial position to the final position and its magnitude is equal to the shortest distance between the initial and final position. वे क्या कह रहा है, देखो सबसे पहली बात तो displacement it is a vector quantity, एक इंपॉर्टेंट बात तो यहां से ये निकल करके आ गई, जबकि डिस्टेंस क्या है, एक स्केलर क्वांटिटी है। क्या कह दिया, it is a vector drawn from initial to the final position. तो यहां से इनिशियल से फाइनल वेक्टर ड्रॉ करना है और इस वेक्टर का जो मैग्नीट्यूड है वो क्या होना चाहिए, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस। तो ए से बी तक की शॉर्टेस्ट डिस्टेंस तो ये बनी, ये वेक्टर बना। तो ये आपके पास में जो बनी है ए से बी तक की शॉर्टेस्ट distance, इसको हम बोलते हैं बेटा डिस्प्लेसमेंट। कई बार पूछ लेते हैं पोजीशन वेक्टर के टर्म में, तो पोजीशन वेक्टर क्या होता है, ओरिजिन से वो वेक्टर जो किसी भी पार्टिकल की पोजीशन दे लीनियर। ये मान लो ए का पोजीशन वेक्टर हो गया और ये किसका हो गया, मान लीजिए बी का पोजीशन वेक्टर हो गया। डिस्प्लेसमेंट को मैं change in position delta R से रिप्रेजेंट कर देता हूँ। अब देखो जरा, अगर मैं इसको बनाऊं अलग से तो देखो ये हो गया मेरा आर ए, ये हो गया मेरा आर बी, और ऐसे जा रहा हूँ मैं, ये क्या हो गया डेल्टा आर। ये एक ट्रायंगल बन गई। अब इस लॉ ऑफ ट्रायंगल से जो टक्कर मार वेक्टर है वो मेरा रिजल्टेंट होगा, यानी कि आर बी मेरा रिजल्टेंट होगा। तो आर बी किसके बराबर होगा मेरा R A plus delta R के। मुझे तो डेल्टा आर निकालना है, तो डेल्टा आर की वैल्यू क्या आ जाएगी, R B minus R A के। तो ये मेरा डिस्प्लेसमेंट आ गया इस क्वेश्चन के लिए पर्टिकुलरली, ठीक है ना। तो distance एक्चुअल पाथ होती है, डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, शॉर्टेस्ट पाथ होता है। एक और एग्जांपल से मैं आपको बता देता हूँ, फिर हम डिफरेंसेस की बात करेंगे, ठीक है ना। एक सिंपल सा एग्जांपल ले लेते हैं। देखो मान लीजिए ये एक सर्कुलर ट्रैक है कोई, ठीक है ना, और हमारे पास में क्या है, इस सर्कुलर ट्रैक के ऊपर let us suppose मैं मान लेता हूँ कि सर्कुलर ट्रैक पे यहाँ से पॉइंट ए से किसी ने भागना शुरू किया और वो यहाँ पहुँच गया पॉइंट बी पर, या वो मान लो यहाँ पहुँच गया किसी पॉइंट, ये बी मान लीजिए, और आप इसको कोई पॉइंट मान लीजिए सी, बाद में मान लो वो यहाँ पहुँच गया किसी पॉइंट डी पर। देखो अब अगर मैं कह दूं कि बताओ जब वो ए से सी तक पहुंचा है तो distance क्या ट्रेवल करेगा, तो वो ऐसे घूमता हुआ आएगा, तो ए से सी तक distance क्या होगी, जो उसकी सरकमफ्रेंस है। लेकिन मैं कह दूं उसका डिस्प्लेसमेंट बताओ, तो डिस्प्लेसमेंट तो शॉर्टेस्ट है, तो ए से सी तक शॉर्टेस्ट तो ये होगी, तो डिस्प्लेसमेंट क्या हो जाएगी, जो उसका डायामीटर है। तो यहाँ डिस्प्लेसमेंट तो टू are हो गया और distance कितना हो जाएगी यहाँ पर पाई आर, जो सरकमफ्रेंस है। इसी तरह से ए से बी तक की बात करूँ तो डिस्प्लेसमेंट तो ये हो जाएगा, ए से बी तक परपेंडिकुलर वेक्टर डाल दिया, और ये जो वन फोर्थ है सरकमफ्रेंस का, ये क्या हो जाएगा, distance travelled, ठीक है ना। इसी तरह से डी के लिए कर सकते हो, सी के लिए। डी के लिए ये हो जाएगा डिस्प्लेसमेंट, और अगर ए से डी पर आ रहा है तो distance क्या हो जाएगी, ए से बी, बी से सी और सी से D, three fourth of circumference, ठीक है। तो आप इस तरह से क्या कर सकते हो, distance और डिस्प्लेसमेंट को डिस्टिंग्विश। ध्यान रखना डिस्प्लेसमेंट शॉर्टेस्ट distance होती है, ठीक है ना। चलिए ज़रा अभी हम क्या बात करेंगे, अभी हम इनके डिफरेंसेस देखते हैं कि डिफरेंसेस क्या-क्या होंगे between distance and displacement. Distance और डिस्प्लेसमेंट के बीच के डिफरेंस क्या-क्या हैं। देखो सबसे पहला डिफरेंस तो है distance is a scalar quantity.
यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट क्या है, एक वेक्टर क्वांटिटी है। ये सेंटेंस बना के लिखने बेटा आपने अपनी कॉपी में। दूसरा डिफरेंस क्या है, देखो डिस्टेंस। अभी अगर मैं उसी एग्जांपल की बात करूँ जो मैंने अभी यहाँ पर थोड़ी देर पहले आपको दिया था, अगर मैं इस एग्जांपल की बात करूँ तो देखिए यहाँ पर एक बार बॉडी मान लीजिए ए से चली, ए से चल करके यहाँ सी पर पहुँची, सी से डी पर पहुँची और उसके बाद वापस ए पर पहुँच गई। तो शॉर्टेस्ट पाथ बताओ, शॉर्टेस्ट पॉइंट बताओ, ए से ए है तो शॉर्टेस्ट distance क्या होगी, जीरो। पर displace, sorry shortest distance zero होगी तो डिस्प्लेसमेंट जीरो, पर distance जीरो नहीं होगी, distance किसके बराबर होगा, टू पाई are के। तो यहाँ से एक और बात निकल करके आ गई, distance travelled can't be zero, distance zero नहीं हो सकती है अगर ऑब्जेक्ट मोशन कर रहा है तो मोशन में distance जीरो नहीं होगी, but displacement can be zero, displacement zero हो सकता है। तीसरी बात, distance तो मैग्नीट्यूड है तो मैग्नीट्यूड कांट बी नेगेटिव, तो distance can't be negative, negative नहीं हो सकती, but displacement can be positive, negative और जीरो पर पढ़ी लिया हमने, वेक्टर है इसलिए। फोर्थ देखिए यहाँ पर distance की जो वैल्यूज़ हैं वो क्या है, इनफाइनाइट वैल्यूज़ हो सकती हैं फॉर ए गिवन मोशन, ठीक है ना। तो किसी भी गिवन मोशन के लिए distance can bear infinite values, ठीक है ना, इनफाइनाइट वैल्यूज हो सकती हैं इसकी। But for a given motion displacement is unique, displacement unique होगा, ठीक है ना। जैसे ए से सी तक ये हो गया, ये हो गया, इसी तरह से। नेक्स्ट देखेंगे फिफ्थ पॉइंट, ध्यान रखना ये दोनों का कॉमन ही डिफरेंस मैं लिख देता हूँ यहाँ पर, चाहे आप इसको नोट बना करके डाल लेना फिफ्थ पॉइंट की बजाय। Distance is always greater than और इक्वल टू डिस्प्लेसमेंट, यानी कि distance जो है वो डिस्प्लेसमेंट से बड़ी भी हो सकती है, डिस्प्लेसमेंट के इक्वल भी हो सकती है, बट उससे कभी भी छोटी नहीं मिलेगी, ठीक है ना, उससे कभी भी छोटी नहीं मिलेगी, ध्यान रखना। तो ये थे कुछ एक डिफरेंसेस। नेक्स्ट है देखिए वेलोसिटी और स्पीड में डिफरेंस देखते हैं। यहाँ पर देखिए एक कॉमन बात मैं आपको और बता दूँ डिफरेंस बताने से पहले, वेलोसिटी हो चाहे स्पीड हो, ये दो तरह की होती हैं। स्पीड भी इसी तरह से दो तरह की होती है, इंस्टेंटेनियस और एवरेज, ठीक है ना। स्पीड भी इसी तरह से दो तरह की होती है, इंस्टेंटेनियस और एवरेज। डेफिनेशन की बात करते हैं, देखो velocity it may be defined as rate of change of displacement. तो डिस्प्लेसमेंट का जो रेट ऑफ चेंज है that is known as velocity. तो displacement is a vector quantity, तो वेलोसिटी भी क्या होगी, एक वेक्टर क्वांटिटी होगी। स्पीड, स्पीड को आप कह सकते हो rate of change of distance, या जो मेरी मोर टेक्निकल है, फेवरेट है, वो है ये मैग्नीट्यूड ऑफ, और में magnitude of velocity is also known as speed, ठीक है ना। तो अगर इसमें सिर्फ मैग्नीट्यूड की बात करें तो it is a scalar quantity, तो ये स्केलर क्वांटिटी है, ठीक है। देखो कभी भी बात की जाए rate of change of displacement की तो वो हमेशा इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी होती है। अभी मैं बताऊंगा अभी क्या है इंस्टेंटेनियस, बट फॉर्मूला लिख लेते हैं। तो वेलोसिटी आ जाएगी आपके पास में, डिस्प्लेसमेंट को एस से रिप्रेजेंट करेंगे हम, delta S by delta T. और अगर मैं कह दूं डेल्टा टी मेरा बहुत छोटा है, बहुत छोटा, मैं यहाँ पे कह सकता हूं delta S by delta T, और जो मेरा डेल्टा टी है वो है very very small, approximate zero, zero नहीं है अप्रोक्सीमेट जीरो, तो ये किसके बराबर आ जाएगा, D S by D T के डिफ्रेंशिएशन। ये फॉर्मूला बहुत ज़रूरी है। तो वेलोसिटी बराबर आ गया D S by D T, ठीक है। अब स्पीड की अगर मैं बात करूं तो स्पीड क्या आ जाएगा, मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी, तो magnitude of D S by D T. ये सिर्फ जो डेफिनेशन है मेरी मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी वाली वन डायमेंशन में परफेक्ट बैठती है, ठीक है ना। तो ये जो डेफिनेशन है मैं यहाँ लिख भी देता हूँ, ये वाली for one dimensional motion, one D के लिए है ये। ये फॉर्मूला भी किसके लिए है, फॉर वन डी, ठीक है। अदरवाइज आप स्पीड को रिप्रेजेंट कर सकते हो distance, change in distance upon में टाइम, या डिस्टेंस अपॉन में टाइम, ठीक है। एसआई यूनिट आपको पता ही है, इनकी जो एसआई यूनिट है वो होती है मीटर पर सेकंड दोनों की ही, ठीक है ना। अब हम बात करेंगे देखो एवरेज और इंस्टेंटेनियस क्या होती है, ठीक है ना। मैं वेलोसिटी की बात करूंगा, आप स्पीड अपने आप ही समझ जाएंगे, उसमें मैग्नीट्यूड की तो बात है और कुछ नया है नहीं। तो देखिए इंस्टेंटेनियस, इंस्टेंटेनियस का मतलब होता है at a given instant of time, किसी गिवन इंस्टेंट पे टाइम के। जैसे कि आप बाइक चला रहे हैं, मान लीजिए बाइक चला रहे हैं तो उसकी स्पीड कम भी हो सकती है, कभी पचास है, कभी चालीस है, कभी पचास है, कभी साठ है, कभी तीस है। पर मैं पूछ लूँ कि शार्प बताओ दस मिनट बाद क्या थी, मुझे तो सिर्फ दस मिनट, दसवें मिनट के बाद में जो थी वो चाहिए, आप कहेंगे थर्टी, तो वो जो गिवन इंस्टेंट ऑफ टाइम पे जब हम निकालते हैं उसको हम इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी कहते हैं बेटा। और जो आपकी इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी है उसका जो फॉर्मूला है वो होता है वेलोसिटी बराबर है D S by D T. ये इंस्टेंटेनियस का फॉर्मूला होता है, ध्यान रखना, ये बहुत ज़रूरी बात है, न्यूमेरिकल में काम आएगी। एवरेज की बात करते हैं अब हम, एवरेज वेलोसिटी। अब एवरेज वेलोसिटी, सही बात भाई, अब मैं कह दूँ दस मिनट में, पहले दस मिनट में बताओ क्या वेलोसिटी थी। अब पहले दस मिनट में कभी आपकी तीस हो रही है, कभी चालीस हो रही है, कभी पचास हो रही है, क्या बताएँगे? तो हम क्या करेंगे, इन सबका एवरेज बता देंगे। तो इसलिए एवरेज वेलोसिटी का फॉर्मूला है वी एवरेज, मैं लिख देता हूँ यहाँ पर, total displacement taken divided by total time taken. तो टोटल डिस्प्लेसमेंट अपॉन में टोटल टाइम, एवरेज वेलोसिटी आ जाएगी, ठीक है। अगेन अगर डिफरेंसेस आपसे मान लीजिए पूछे जाएँ कि दोनों में डिफरेंस बताओ क्या क्या है, तो मेरे ख्याल से अब तुम्हें आइडिया लग ही गया है। स्पीड और वेलोसिटी में अगर आपसे डिफरेंस पूछे जाएँ तो आप बता सकते हो स्पीड स्केलर क्वांटिटी है, वेलोसिटी वेक्टर क्वांटिटी है। स्केलर है तो ये ना तो नेगेटिव हो सकती है, ठीक है ना, और अगर मोशन हो रहा है तो ये जीरो भी नहीं हो सकती। पर वेलोसिटी पॉजिटिव हो सकती है, नेगेटिव हो सकती है और जीरो भी हो सकती है, ठीक है ना। अगली चीज़ देखते हैं, स्पीड क्या होगी, हमेशा ही ग्रेटर देन और इक्वल टू वेलोसिटी होगी, छोटी नहीं हो सकती। ये डिफरेंसेस हैं कुछ एक। नेक्स्ट हमारे पास में आता है एक्सेलरेशन। उसी तरह से दो तरह का एक्सेलरेशन होता है, एक एवरेज एक्सेलरेशन, एक इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन है। अब मेरे ख्याल से आप समझ ही गए होंगे, अगर एक्सेलरेशन की डेफिनेशन की बात की जाए तो rate of change of rate of change in velocity is known as acceleration. तो एक्सेलरेशन का फॉर्मूला क्या आ जाएगा, d v by d t. Instantaneous मतलब it is that acceleration which is occurring at a given instant of time. तो जो rate of change of velocity with respect to time है, that is known as instantaneous acceleration. Average acceleration, तो देखिए एवरेज एक्सेलरेशन को हम क्या कह सकते हैं, एवरेज एक्सेलरेशन को हम कह सकते हैं change in velocity divided by total time taken, this is known as average acceleration, ठीक है ना। एसआई यूनिट कोई खास बड़ी बात नहीं है, कह सकते हो आप, निकाल भी सकते हो metre per second square. Scalar है कि वेक्टर है, अब देखो वेलोसिटी एक वेक्टर है तो एक्सेलरेशन भी वेक्टर होगा, मैंने यहाँ वेक्टर साइन लगा रखा है, देख लो।
ठीक है ना। और अगर आप यहाँ पर मान लीजिए मैं कह दूँ ऐसे मोड लेना है मुझे इन सब चीज़ों का, तो इसका भी क्या आ जाएगा, यहाँ पर मोड आ जाएगा, ठीक है। तो ये था बेटा एवरेज acceleration. और डायमेंशंस आप इनके निकाल सकते हो, आपने पहले भी निकाले हुए हैं। कल हम इनके कुछ एक यूजेस देखेंगे, न्यूमेरिकल्स देखेंगे इनके ऊपर। आज के लिए सिर्फ इतना ही। Thank you, have a great day ahead.